नमस्कार भाइयों। सो आज मैं बात करना चाहूँगा कि इस देश का असली बेईमान कौन। आपके दिमाग में आ रहा होगा कि इस देश में वही चार Poonjipati या दस Poonjipati वही बेईमान होंगे। ये सवाल मैं आपसे, अपने आप से और सबसे करना चाहता हूँ कि आखिर इस देश में सबसे बड़ा बेईमान कौन? इस देश में सबसे बड़ा बेईमान वो Poonjipati या हम जो एक Oxygencylinder दस हज़ार से लेकर डेढ़ लाख तक में बेच रहे हैं। इस देश में सबसे बड़ा बेईमान वो Poonjipati या हम जो एक इंजेक्शन दस हज़ार से लेकर साठ साठ नब्बे नब्बे हज़ार तक बेच रहे हैं। इस देश में सबसे बड़ा बेईमान वो या हम जब उसको पता चलता है कि ये कोविड का पेशेंट है और इसको हॉस्पिटल जाना है, जहाँ उसको दो सौ रुपये लगते थे, उससे दस दस बीस बीस हज़ार रुपये ठगे जा रहे हैं। इस देश में सबसे बड़ा बेईमान वो Poonjipati या हम जब उसको पता चलता है कि ये कोविड का पेशेंट है और इसको पार्किंग लेनी है, जहाँ उसको बीस रुपये लगते थे उससे दो सौ दो सौ और दो दो हज़ार रुपये तक चार्ज कर रहे हैं। इस देश में सबसे बड़ा बेईमान वो Poonjipati या हम जो लाश जलाने के लिए भी बोलता है कि आपकी लाश जल्दी जल जाएगी, मुझे आप अलग से पैसे दे दो। इस देश में सबसे बड़ा बेईमान वो Poonjipati या हम जो नकली इंजेक्शन, नकली फैक्ट्री चला रहे हैं। इस देश का सबसे बड़ा बेईमान वो Poonjipati या हम जो फर्जी रिपोर्ट बना रहे हैं। तो आखिर इस देश का सबसे बड़ा बेईमान कौन है? अगर चार उंगली किसी Poonjipati पे उठती है तो ये सवाल हमसे भी उठना चाहिए कि इस कोविड में हमने क्या किया। जिन्होंने अच्छा किया वो तो बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन आखिर ऐसे लोग कौन है? वो हम में से एक लोग हैं। लेकिन जब भी बात आती है केवल Poonjipati को गाली दे देना, ये बुरा है, ये तो बहुत बुरा है, लेकिन अपनी बात आती है नहीं आम आदमी तो बहुत अच्छा है। ऐसा नहीं है भाई, आंखें खोलो, दुनिया में क्या चल रहा है। दुनिया कोविड को एक तरह का बिजनेस बना दिया है लोगों ने कि कोविड इसको हुआ है, ये परेशानी में इसको किस तरह से लूटना है, बस यही चल रहा है रात दिन। तो जो सही है सही के लिए आवाज़ उठाओ और जो गलत है उसको गलत बोलो। ऐसा काम नहीं चलेगा कि आप एक साइड में ही बात करते रहो कि Poonjipati है तो बस हाँ इसकी गलती है, ये तो बहुत बुरा है, ये तो लूट रहा है, खसोट रहा है, और जो अपने आप आसपास हो रहा है उससे हम आंखें मूंद नहीं सकते। ये भी सच्चाई है कि कोविड में आपस में ही लोगों ने एक दूसरे को एक बिजनेस बनाया है और जिस तरह से चला है वो सबके सामने है। मैं जल्दी चाहूँगा कि लोग जल्दी से इस बीमारी को समझें, एक दूसरे को हेल्प करें, ना कि एक दूसरे को लूटने और खसोटने का ये बिजनेस बनाया जाए। जय हिंद, जय भारत।